The big short film समीक्षा। The Big Short 2015 की अमेरिकी जीवनी पर आधारित अपराध कॉमेडी ड्रामा फिल्म है, जिसका निर्देशन और सहलेखन Adam McKay ने किया है। Charles Randolph द्वारा सहलिखित यह Michael Lewis की 2010 की किताब the big short inside the doomsday machine पर आधारित है, जिसमें दिखाया गया है कि कैसे 2007 से 2008 का वित्तीय संकट संयुक्त राज्य अमेरिका के आवास बुलबुले द्वारा शुरू किया गया था। फिल्म में Christian Bale, Steve Carell, Ryan Gosling और Brad Pitt, John Magaro, Finn Wittrock, Hamish Linklater, Rafe Spall, Jeremy Strong और Marisa Tomei सहायक भूमिकाओं में हैं। वित्तीय साधनों को समझाने के लिए फिल्म में अभिनेत्री Margot Robbie, chef Anthony Bourdain, गायक गीतकार सेलेना गोमेज, अर्थशास्त्री रिचर्ड थेलर और अन्य लोगों की कैमियो उपस्थिति शामिल है, जो सबप्राइम बंधक और सिंथेटिक संपार्श्विक ऋण दायित्वों जैसी अवधारणाओं को समझाने के लिए चौथी दीवार को तोड़ते हैं। फिल्म के कई पात्र सीधे दर्शकों को संबोधित करते हैं, सबसे अधिक बार गोसलिंग के, जो कथावाचक के रूप में कार्य करते हैं। The Big Short ने 11 दिसंबर 2015 को संयुक्त राज्य अमेरिका में एक सीमित रिलीज शुरू की। इसके बाद 23 दिसंबर को Paramount Pictures द्वारा व्यापक रिलीज की गई। एक आलोचनात्मक और व्यावसायिक सफलता के साथ फिल्म को कलाकारों के प्रदर्शन, विशेष रूप से बेल, मैके के निर्देशन, संपादन और पटकथा के लिए प्रशंसा मिली। फिल्म ने सर्वश्रेष्ठ चित्र, सर्वश्रेष्ठ निर्देशक, बेल के लिए सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता और सर्वश्रेष्ठ फिल्म संपादन के नामांकन के अलावा सर्वश्रेष्ठ रूपांतरित पटकथा के लिए अकादमी पुरस्कार जीता। फिल्म में तीन अलग अलग लेकिन समवर्ती कहानियां शामिल हैं, जो 2007 के हाउसिंग मार्केट क्रैश से पहले के वर्षों में उनके कार्यों से शिथिल रूप से जुड़ी हुई हैं। स्कोन कैपिटल 2005 में विलक्षण hedge fund manager Michael Burry को पता चला कि उच्च जोखिम वाले सबप्राइम ऋणों पर आधारित संयुक्त राज्य अमेरिका का आवास बाजार बेहद अस्थिर है। 2007 की दूसरी तिमाही में बाजार के पतन की आशंका को देखते हुए, क्योंकि समायोज्य दर बंधक से ब्याज दरें बढ़ेंगी, उन्होंने एक क्रेडिट डिफॉल्ट स्वैप बाजार बनाने का प्रस्ताव रखा, जिससे उन्हें बाजार आधारित बंधक समर्थित प्रतिभूतियों के खिलाफ या लघु दाव लगाने की अनुमति मिल सके। उनका दीर्घकालिक दाव एक बिलियन डॉलर से अधिक प्रमुख निवेश और वाणिज्यिक बैंकों द्वारा स्वीकार किया जाता है, लेकिन इसके लिए पर्याप्त मासिक प्रीमियम का भुगतान करना पड़ता है।
इससे उनके मुख्य ग्राहक लॉरेंस फील्ड्स ने उन पर पूंजी बर्बाद करने का आरोप लगाया, जबकि कई ग्राहक मांग करते हैं कि वह रिवर्स करें और बेचें, लेकिन बैरी ने इनकार कर दिया। दबाव में अंततः उसने निकासी पर रोक लगा दी, जिससे निवेशक नाराज हो गए और फील्ड्स ने बरी पर मुकदमा दायर कर दिया। आखिरकार बाजार गिर गया और उनके फंड का मूल्य चार सौ नवासी परसेंट बढ़ गया। कुल लाभ के साथ दो दशमलव छह नौ बिलियन डॉलर से अधिक के भारी प्रीमियम की भी अनुमति मिली। अकेले फील्ड्स को चार सौ नवासी मिलियन डॉलर प्राप्त हुए। फ्रंटपॉइंट पार्टनर्स डॉयचे बैंक में वैश्विक परिसंपत्ति समर्थित प्रतिभूतियों के व्यापार के प्रभारी कार्यकारी जेरेड बेनेट बैरी के विश्लेषण को समझने वाले पहले लोगों में से एक हैं। उन्होंने उन बैंकरों में से एक से सीखा है जिन्होंने बैरी को शुरुआती क्रेडिट डिफॉल्ट स्वैप बेचा था। यह सत्यापित करने के लिए कि बरी संभवतः सही है, अपनी मात्रा का उपयोग करते हुए वह बाजार में प्रवेश करने और स्वयं क्रेडिट डिफॉल्ट स्वैप खरीदने का निर्णय लेता है। हालांकि उसके बड़े मासिक प्रीमियम के परिणामस्वरूप वह क्रेडिट डिफॉल्ट स्वैप बेचकर अपनी स्थिति का आकार कम करना चाहता है। एक गलत फोन कॉल ने फ्रंटपॉइंट पार्टनर्स के hedge fund manager Mark Baum को सचेत कर दिया, जो बैंकों की नैतिकता और बिजनेस मॉडल के प्रति कम सम्मान के कारण वेनेट से स्वैप खरीदने के लिए प्रेरित हुए। वेनेट बताते हैं कि ए रेटेड संपार्श्विक ऋण दायित्वों सीडीओ में सबप्राइम ऋणों की पैकेजिंग उनके अंतिम पतन की गारंटी देगी। दक्षिण फ्लोरिडा में एक फील्ड जांच करते हुए फ्रंटपॉइंट टीम को पता चला कि बंधक दलाल वॉल स्ट्रीट बैंकों को अपने बंधक सौदे बेचकर मुनाफा कमा रहे हैं, जो जोखिमपूर्ण बंधक के लिए उच्च मार्जिन का भुगतान करते हैं, जिससे बुलबुला बनता है। यह ज्ञान फ्रंटपॉइंट टीम को वेनेट से स्वैप खरीदने के लिए प्रेरित करता है। 2007 की शुरुआत में जैसे ही ये ऋण डिफॉल्ट होने लगे, सीडीओ की कीमतें किसी तरह बढ़ गईं और रेटिंग एजेंसियों ने बांड रेटिंग को कम करने से इनकार कर दिया। बॉम को स्टैंडर्ड एंड पुअर्स के एक परिचित से क्रेडिट रेटिंग एजेंसियों के बीच हितों के टकराव और बेईमानी का पता चला। वेनेट ने टीम को लास वेगास में अमेरिकन सिक्योरिटाइजेशन फोरम में आमंत्रित किया, जहां बॉम को एक सीडीओ प्रबंधक से पता चला कि सिंथेटिक सीडीओ सहित बंधक बांडों का बीमा करने का बाजार, जो दोषपूर्ण बंधक बांडों के पक्ष में दाव हैं, बाजार से काफी बड़ा है। बंधक ऋणों के लिए, जिससे भयभीत बॉम को एहसास हुआ कि पूरी दुनिया की अर्थव्यवस्था ढहने वाली है।
जैसे जैसे सबप्राइम बांड में गिरावट जारी है, बॉम को पता चला कि मॉर्गन स्टेनली, जिसकी छत्रछाया में फ्रंटपॉइंट संचालित होता है, ने भी बंधक डेरिवेटिव के खिलाफ छोटी पोजीशन ली थी। हालांकि जोखिम और मासिक प्रीमियम की भरपाई के लिए इसने उच्च रेटेड बंधक डेरिवेटिव में छोटी स्थिति बेची। अब जबकि इनका मूल्य भी गिर रहा है, मॉर्गन स्टेनली को तरलता की गंभीर समस्या का सामना करना पड़ रहा है। मॉर्गन स्टेनली के पतन से पहले अपनी स्थिति बेचने के लिए अपने कर्मचारियों के दबाव के बावजूद बॉम ने तब तक बेचने से इनकार कर दिया जब तक कि अर्थव्यवस्था ढहने की कगार पर नहीं पहुंच गई, जिससे उनके स्वैप में डॉलर एक बिलियन से अधिक की कमाई हो गई। फिर भी बॉम को अफसोस है कि बैंक, साथ ही सरकार, यह स्वीकार नहीं करेगी कि अर्थव्यवस्था किस कारण से ढह गई, बल्कि इसके लिए अप्रवासियों और गरीब लोगों को दोषी ठहराएंगे। ब्राउनफील्ड फंड। युवा निवेशक चार्ली गेलर और Jamie Shipley firm Cornwall Capital के आधार पर ब्राउनफील्ड फंड नामक एक छोटी फर्म चलाते हैं। वे गलती से एक बड़े निवेश बैंक की लॉबी में एक कॉफी टेबल पर वेनेट की मार्केटिंग प्रस्तुति देखते हैं, जो उन्हें स्वैप में निवेश करने के लिए मनाती है, क्योंकि यह बड़े संभावित भुगतान के साथ सस्ता बीमा खरीदने की उनकी रणनीति में फिट बैठता है। बरी और बॉम जैसे व्यापारों में प्रवेश करने के लिए आवश्यक आईएसडीए मास्टर समझौते के लिए पूंजी सीमा के नीचे वे सिंगापुर में स्थित एक सेवानिवृत्त प्रतिभूति व्यापारी बेन रिकर्ट की सहायता लेते हैं। जब डिफॉल्ट के बावजूद बांड मूल्य और सीडीओ बढ़ते हैं तो गेलर को बैंकों पर धोखाधड़ी करने का संदेह होता है। तीनों अमेरिकी प्रतिभूतिकरण फोरम का भी दौरा करते हैं, जहां उन्हें पता चलता है कि एसईसी के पास बंधक समर्थित सुरक्षा गतिविधि की निगरानी के लिए कोई नियम नहीं है। वे उच्च रेटेड ए बंधक प्रतिभूतियों को शॉर्ट करके सफलतापूर्वक बरी और बॉम्ब से भी अधिक लाभ कमाते हैं, क्योंकि उन्हें अत्यधिक स्थिर माना जाता था और उनका भुगतान अनुपात बहुत अधिक था। बाद में जैसे जैसे गृह बंधक चूक बढ़ती है, सीडीओ की कीमत में वृद्धि नहीं होती है और न ही अंतर्निहित बंधक बांड की कीमत में गिरावट आती है, और उन्हें एहसास होता है कि बैंक और रेटिंग एजेंसियां बेचने और कम करने के लिए गुप्त रूप से अपने सीडीओ की कीमत को स्थिर कर रही हैं।
बैंक की धोखाधड़ी से क्रोधित होकर गेलर और शिपली ने आगामी आपदा और बड़े पैमाने पर धोखाधड़ी के बारे में प्रेस को सूचित करने की कोशिश की, लेकिन वॉल स्ट्रीट जर्नल के एक लेखक ने अपने व्यक्तिगत हितों के टकराव का खुलासा किया और अपना काम नहीं करेंगे ताकि कोई खतरा न हो। वॉल स्ट्रीट निवेश बैंकों के साथ उनके रिश्ते। जैसे ही बाजार ढहना शुरू होता है, बेन इंग्लैंड में छुट्टियों पर अपने स्वैप बेचता है। अंततः वे अपने 30 मिलियन डॉलर के निवेश को 80 मिलियन डॉलर में बदल देते हैं, लेकिन सिस्टम में उनका विश्वास तब टूट जाता है जब बेन उन्हें आम जनता के लिए गंभीर परिणामों के बारे में बताता है। जेरेड वेनेट को अपने क्रेडिट डिफॉल्ट स्वैप पर हुए मुनाफे के लिए सैंतालीस मिलियन डॉलर का बोनस मिलता है। मार्क बॉम वित्तीय नतीजों के कारण अधिक दयालु हो गए हैं और उनके कर्मचारी अपने फंड का संचालन जारी रखते हैं। रेटिंग एजेंसियों पर मुकदमा करने की असफल कोशिश के बाद चार्ली गेलर और जेमी शिपली अपने अपने रास्ते अलग हो गए। जेमी अभी भी फंड चला रहा है और चार्ली एक परिवार शुरू करने के लिए चार्लोट चला गया। बेन रिकर्ट अपनी शांतिपूर्ण सेवानिवृत्ति पर लौट आए। माइकल बरी ने सार्वजनिक प्रतिक्रिया और कई आईआरएस ऑडिट के बाद अपना फंड बंद कर दिया। अब केवल जल प्रतिभूतियों में निवेश कर रहे हैं। एक व्यापारी करीम सेरागेल्डिन को छोड़कर संकट के लिए जिम्मेदार बैंकों के कर्मी अपने कार्यों के किसी भी परिणाम से बच जाते हैं। यह ध्यान दिया गया है कि 2015 से बैंक सीडीओ को एक नए लेबल के तहत फिर से बेच रहे हैं।